दोस्तों, आप सभी हमारी टीवी इंडस्ट्री की बहुत सारी अभिनेत्रियों को तो जानते ही होंगे, जो कि आज हमारी टीवी इंडस्ट्री में एक चमकदार सितारा बनकर उभरी हैं। तो वहीं उनमें से हमारी एक टीवी इंडस्ट्री की मशहूर अभिनेत्री tunishasharma भी रही हैं, जो कि आज हमारे बीच उपस्थित नहीं है, जिन्होंने कुछ समय पहले ही इस दुनिया को अलविदा कह दिया है। तो वहीं दोस्तों, हम आपको बता दें कि इन्होंने सुसाइड अटेम्प्ट किया था। जी हाँ, जहां पर इनके फैंस और इनके सभी रिलेटिव्स काफी ज्यादा परेशान और हैरान हो गए थे कि आखिरकार tunishasharma ने ऐसा क्यों किया। जहां पर हम आपको बता दें कि आज अभिनेत्री tunishasharma का birthday है, तो सभी लोग उन्हें काफी ज्यादा मिस करते हुए आ रहे हैं नजर। और tunishasharma के birthday पर उन्हें काफी ज्यादा मिस करते हुए उन सितारों ने दिए हैं अपने अपने अलग अलग रिएक्शन। तो आखिरकार कौन से हैं वो सितारे और क्या है उनका रिएक्शन, आज हम आपको इसी के बारे में बताएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं इसके बारे में। Number one, falaknaz. Colors TV का most popular serial Sasural Simar Ka में, में काफी अच्छा प्रदर्शन करती हुई नजर आई थी अभिनेत्री falaknaz, जो कि tunishasharma के बॉयफ्रेंड शान खान की बहन है। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने भी अभिनेत्री tunishasharma के आज birthday पर अपना रिएक्शन देते हुए कहा है कि tunishasharma बहुत ही अच्छी थी और मेरी उनसे बातचीत होती रहती थी। और साथ ही उन्होंने ये भी बताया है कि मैं tunishasharma को बेहद ज़्यादा मिस कर रही हूँ। tunishasharma मेरी छोटी बहन की जैसी ही थी और वो मुझे आप ही कह के भी पुकारती थी और आज के दिन मैं उन्हें बहुत ज़्यादा मिस कर रही हूँ। नंबर टू, abhisheknigam. दोस्तों, इस लिस्ट की दूसरी कड़ी में abhisheknigam का नाम शुमार होता है, जिनके साथ tunishasharma ने हीरो सीरियल में काम किया है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि अभिनेत्री tunishasharma को याद करते हुए उनके birthday पर उन्होंने भी अपने रिएक्शन में कहा है कि उन्हें भी tunishasharma की बहुत ज़्यादा याद आ रही है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, आप हमें अपनी राय कमेंट करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।